अगर करेले कड़वे बनते हैं या जब आप भरवा करेले बनाते हैं तो stuffing निकल जाती है तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। ना तो आपके करेले कड़वे बनेंगे और ना ही भरवा करेले बनाने में कोई झंझट लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए आधा किलो करेले को मैंने अच्छी तरह से धोकर ले लिया है। अब करेले के किनारे इस तरह से काट के निकाल दिए हैं। जो पार्ट खराब है वो भी काट कर निकाल देना है। और अब इस तरह से बिल्कुल पतला पतला छिलका इसका उतार लेना है करेले का। सभी करेलों के छिलके इसी तरह से मैंने उतार कर तैयार कर लिए हैं। और ये जो छिलके हमने उतारे हैं इनको भी फेंकना नहीं है, इसका भी हम आगे इस्तेमाल करेंगे। अब जो करेले का छिलका हमने उतारा था उसमें इस तरह से एक चाकू की मदद से कट लगा लेंगे और इसके अंदर ये जो बीज है हमने इसको निकालना है और इसे मैं पीलर की मदद से निकालती हूँ, ये आसानी से फिर निकल आते हैं। और ये जो बीज हम निकाल रहे हैं ये भी छिलके में ही मैं रख लूँगी। अगर आप बीज खाना पसंद नहीं करते तो बीज आप डिस्कार्ड कर दें, आप यूज़ ना करें। वैसे करेले के बीज बहुत फ़ायदेमंद होते हैं तो उसे मैं इस्तेमाल करूँगी। बस इसी तरह से मैंने सारे करेले तैयार कर लिए हैं और बीज भी आपने देखा कि मैंने छिलके के साथ ही लिए हैं। अब इसमें हमने नमक लगा कर रखना है। थोड़ा सा नमक मैंने डाल दिया है, इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ताकि नमक पूरे में लग सके। इसी तरह से ये जो करेले हमने छील कर तैयार किए थे इसमें भी नमक से पूरा कोट कर देना है। अंदर भी इसके नमक जरूर लगाना है। ऐसा करने से करेले कड़वे नहीं बनते, उसका कड़वापन नमक की वजह से पूरा निकल आता है। अच्छी तरह से नमक से सभी करेले को मैंने कोट कर दिया है। अब इनको हमें दो घंटे के लिए धूप में रखना है। अगर धूप अवेलेबल नहीं है तो भी आप इसे दो घंटे के लिए नमक लगाकर जरूर छोड़ें, उससे कड़वापन खत्म हो जाता है। अब जब दो घंटे पूरे हो गए हैं तब देखिए इस तरह से करेले में पानी निकल रहा है। ये नमक की वजह से हुआ है, ये कड़वापन पूरा इस तरह से निकल जाता है। अब अच्छी तरह से इन्हें धो लेना है और एक किचन टॉवल पर इन्हें कटी हुई साइड नीचे रख के इस तरह से जचा देंगे ताकि उसका पूरा पानी निकल आए। बस सभी करेले को मैंने इसी तरह से धोकर तैयार कर लिया है। अब जो हमने छिलके पे नमक लगाकर रखा था उसे भी अच्छी तरह से हमने धो लेना है। उसका भी पूरा नमक हट जाना चाहिए। अच्छी तरह से रगड़ कर इसको धोना है और फिर इसको निचोड़ के एक प्लेट में ले लेंगे। ये देखिए सारे छिलके मैंने एक प्लेट में ले लिए हैं। अब एक पैन में सरसों का तेल लेंगे। सरसों के तेल में ही करेले ज़्यादा अच्छे बनते हैं तो सरसों के तेल का ही इस्तेमाल करें। अब जब वो हल्का गर्म तेल हो गया है तब उसमें मैंने सारे करेले ले लिए हैं और ये देखिए मैंने कोई stuffing नहीं की है। उन्हें धीमी आंच पर पलट पलट कर हमने फ्राई कर लेना है पूरी तरह से कुक होने तक। ये पूरी तरह से पक जाने चाहिए।
बस इस तरह से पलट पलट कर इनको अच्छी तरह से मैंने फ्राई कर लिया है। ये पूरी तरह से तैयार हैं, कुक हैं। और करेले फ्राई करते हुए एक बात का ख्याल रखें कि आंच धीमी होनी चाहिए ताकि वो अंदर तक कुक हो जाए। उसी तेल में हींग और जीरे का तड़का लगाया है और उसके बाद कटी हुई अनियन अनियन हमने ज़्यादा इस्तेमाल करनी है और उसको पकाना नहीं है। ये देखिए हमारी प्याज बिल्कुल भी पकी नहीं है। साथ के साथ ही वो जो छिलके हमने लिए थे वो ले लेने हैं। नमक, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, धनिया पाउडर ज़्यादा इसमें ऐड करें और हल्दी, सभी चीज़ों को एक साथ लेके अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पकाएंगे। पर ध्यान रखिए कि इसमें एक बूंद भी हमने पानी ऐड नहीं करना है। ढक्कन लगाकर अब धीमी आंच पे पूरी तरह से पक जाने तक हमने इसको पकाना है। बीच-बीच में चेक करते रहेंगे। अब जब वो पक चुका है तब इसमें अमचूर पाउडर और सौंफ का पाउडर, सौंफ का पाउडर भी इसमें ज़रूर ऐड करें, इससे अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है। और हम ये दोनों चीज़ें बिल्कुल पकने के बाद ही हमने ऐड करनी है और दो मिनट तक और कुक करना है। उसके बाद जो हमने करेले फ्राई करके रखे थे उसमें ये स्टफिंग इस तरह से चम्मच से आप भर सकते हैं। इस तरह से करेले बनाने पे आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। फ्राई करते हुए वो स्टफिंग जो बाहर निकल जाती थी वो नहीं निकलेगी। अच्छी तरह से स्टफ किए हुए करेले तैयार है। इंजॉय करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब भी ज़रूर करें मेरे चैनल को ऐसी ही और मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.